नमस्ते दोस्तों, मैं हूं आपके साथ संध्या अनमोल और आप देख रहे हैं baatein kheti ki। अच्छी होगी बारिश तो कैसी होगी खेती, ये सवाल सबके जहन में है, क्योंकि पिछले दो साल और कुछ राज्यों में तीन साल के सूखे के बाद इस बार अच्छी बारिश की उम्मीद है। ऐसे में क्या है किसानों की तैयारी और क्या कर रही हैं राज्य सरकारें, जानने के लिए Green TV ने शुरू की है खास पहल कि इस बारिश में फसलों को कैसे लगाया जाए। और इससे जुड़ी जानकारी देने के लिए हमारे साथ हैं I A R I के principal scientist doctor L K Idnani ji. Doctor L K Idnani ji, हमारे कार्यक्रम baatein kheti ki में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार।
अब जैसा कि आपका सब्जेक्ट ही वाटर इरिगेशन है, मैं सबसे पहले शुरुआत करना चाहूँगी कि इस साल मौसम विभाग ने रिपोर्ट जारी कर कहा है कि जो monsoon है वो काफ़ी बेहतर रहेगा, यानी कि एक सौ पाँच प्रतिशत मिलीमीटर तक की जो बारिश है वो होने का अनुमान जारी किया गया है। अब ऐसे में क्योंकि, अ, पिछले दो सालों से तीन सालों से लगातार हम देख रहे हैं कि सूखे जैसी स्थिति देश में उत्पन्न हो गई है, अब अच्छी खबर आई है किसानों के लिए, तो किसानों को इस समय को ध्यान में रखते हुए फसलों की तैयारी के लिए क्या करना चाहिए?
अनमोल जी, बहुत अच्छा सवाल पूछा है आपने।
जी।
अ, किसान भाइयों को इस बार अच्छी बारिश होने की संभावना लेकर जो फसलें हम लोग खरीफ में लगाते हैं उन सब फसलों की प्रॉपर तैयारी रखनी चाहिए।
हम्म, हम्म। जी।
और अच्छे बीज की उपलब्धि कहाँ से होगी, और खाद कहाँ से मिलेगी, और फंजीसाइड्स, इंसेक्टिसाइड्स, जो भी इनपुट्स, अ, इन फसलों में इस्तेमाल होते हैं उन सब की पूर्णतः तैयारी रखनी चाहिए कि कहाँ से उनको इन सब चीज़ों की उपलब्धि मिलेगी।
बिल्कुल। जी। हम्म, हम्म। जी। बिल्कुल।
और खरीफ की जो बा-, अच्छी बारिशों में होने वाली फसलें हैं उन सब की सूची बनाकर और प्रॉपर तरीके से खेतों की तैयारी रखनी चाहिए।
हम्म, हम्म। कर लेनी चाहिए। बिल्कुल। अब डॉक्टर इदनानी जी, क्योंकि अच्छी बारिश होगी और अच्छी बारिश में कहते हैं कि धान की फसल को बखूबी लगाया जा सकता है, यहाँ पर मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि सिंचित क्षेत्र में और वाटरलॉग क्षेत्र में जो धान की प्रजातियां हैं उनका चयन किस प्रकार से किसान करके धान की पैदावार बढ़ा सकता है?
संध्या जी, जो सिंचित खेत क्षेत्र की, अ, प्रजातियां हैं धान की, उसमें <clears throat> Pusa basmati number one, Pusa basmati improved number one, Pusa basmati, अ, ग्यारह इक्कीस है, पूसा बासमती चौदह सौ पाँच है, पूसा बासमती पंद्रह सौ नौ प्रजाति है, उसके बाद पूसा उन्नत बासमती चौदह सौ साठ है, पूसा सुगंध दो है, पूसा सुगंध तीन है और और भी बहुत सारी प्रजातियां हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी। बिल्कुल। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म।
और जो फ्लडेड एरियाज़ की वैरायटीज़ हैं उसमें चकिया धान है, सब स्वर्ण सब स्वर्णा वन है और I R सोलह है, I R छत्तीस है।
जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी।
ये प्रजातियां ऐसी हैं जिनको कि जैसा आपने बोला कि इरिगेटेड एरियाज़ में या फ्लडेड एरियाज़ में अगर हम लगाएंगे तो किसानों को बहुत फ़ायदा होगा इससे।
किसान चूज कर सकता है। हम्म, हम्म। बिल्कुल। डॉक्टर इदनानी जी, हम देख रहे हैं कि पिछले दो तीन सालों के जिस प्रकार के हालात रहे उसके चलते दलहन का प्रोडक्शन भी काफ़ी काफ़ी कम रहा है, जिसके चलते हमने देखा है कि दलहन की कीमतें जो हाजिर मार्केट है उसमें कहीं ना कहीं दो सौ ढाई सौ रुपये प्रति किलो के स्तर पर पहुंच गई हैं। क्या किसान को यहाँ पर दलहन की फसल पर भी जोर देना चाहिए?
बिल्कुल ज़ोर देना चाहिए। दलहन जो है उसको पुअर मैन्स मीट कहा जाता है और दलहन फसलें प्रोटीन का बहुत अच्छा सोर्स हैं और हमारे किसान भाइयों को अपने क्रॉप रोटेशंस में, पैटर्न्स में दलहन को ज़रूर बीच में लगाना चाहिए।
बिल्कुल। जी। हम्म, हम्म।
और दलहन फसलों की जो वाटर रिक्वायरमेंट होती है वो भी काफ़ी कम होती है।
हम्म, हम्म। बिल्कुल।
तो हम अनइरिगेटेड एरियाज़ में जहाँ पर कि हमको सिंचाई नहीं करनी होती है वहाँ पर हम दलहनों को ले सकते हैं।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी।
खरीफ खरीफ सीज़न में जो अब जैसे बरसातें आने वाली हैं उनमें भी हम दलहन फसलों को ले सकते हैं।
हम्म, हम्म। दलहन को ले सकते हैं।
अच्छी अच्छी प्रजातियाँ, अच्छे अच्छी वैरायटीज़ जो मतलब अलग अलग इलाकों के हिसाब से नियुक्त की गई हैं, उस हिसाब से अगर हम वैरायटीज़ लेंगे तो उसमें हमको काफ़ी अच्छी सक्सेस मिल सकती है।
बिल्कुल। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। बिल्कुल, लेकिन आम तौर पर डॉक्टर इदनानी जी ये देखा जाता है कि किसानों में जागरूकता नहीं होती है, नॉलेज का कहीं ना कहीं थोड़ा-सा अभाव होता है, इसके चलते किसान सही बीज नहीं ले पाता है। आपसे मैं इससे जुड़ी भी बहुत सारी जानकारियां लूंगी, लेकिन अभी हमारे कार्यक्रम में वक्त हो चला है एक छोटे से ब्रेक का, पर आप कहीं मत जाइएगा, आप बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए baatein kheti ki।
ड्रिप इरिगेशन को हम अपने लोकल भाषा में बूंद बूंद सिंचाई भी कहते हैं और स्प्रिंकलर इरिगेशन को हम <clears throat> फुहारा सिंचाई कह सकते हैं।
बिल्कुल। हम्म, हम्म, बिल्कुल, बिल्कुल।
तो इसमें मेन पर्पज़ ये होता है कि हम पानी की बचत कर सकते हैं और जो औसतन बचत हम समझते हैं इसमें 30 से 40 परसेंट, 30 से 45 परसेंट तक बचत हम कर लेते हैं।
हम्म, हम्म। जी।
ब्रेक के बाद एक बार आप सभी का फिर से स्वागत है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि drip irrigation, trickle irrigation, micro irrigation, localised irrigation सिंचाई की एक विशेष विधि है जिसमें पानी और खाद की बचत होती है। इस विधि में पानी को पौधों की जड़ों पर बूंद-बूंद करके टपकाया जाता है। इस कार्य के लिए वॉल पाइप, नालियों का नेटवर्क लगाना पड़ता है। इसे टपक सिंचाई या फिर हम यूं कह सकते हैं कि बूंद-बूंद सिंचाई भी इसे कहते हैं। तो इससे भी जुड़ी हम जानकारी लेंगे, लेकिन उससे पहले हम डॉक्टर L. K. Idnani जी से जान लेते हैं कि अगर हम बीज की बात करें, बीज का चयन करना बहुत ही महत्वपूर्ण बिंदु है। आमतौर पर हमने देखा है कि किसान कहीं से भी बीज का चयन कर लेता है, कहीं से भी बीज उठा लेता है और उसको बो देता है और फिर उसका खामियाजा उसको भरना पड़ता है अपनी फसल के समय पर। तो यहाँ पर हम ये जान लेते हैं कि जब आप बीज मार्केट में खरीदने जाते हैं तो किस प्रकार से बीज खरीदते समय सावधानियां बरतें। डॉक्टर इदनानी जी, जैसा कि ब्रेक में जाने से पहले हम चर्चा कर रहे थे कि आमतौर पर किसानों के पास जानकारी के अभाव के चलते वो जो बीज खरीदते हैं वो गलती वहाँ से शुरू हो जाती है। क्या किसानों को आप सलाह देना चाहेंगे बीज खरीदते समय वो किस बातों का ज़्यादा ध्यान रखें?
बहुत अच्छा सवाल पूछा संध्या जी आपने। देखिए, एक मेन बात यहाँ पर ये है कि अगर हम अपना माइंडसेट प्रॉपर रखेंगे तो हमारे गलती होने की जो प्रोबेबिलिटी है वो कम से कम होती चली जाएगी।
जी। गुंजाइश है वो खत्म हो जाएगी। बिल्कुल, बिल्कुल।
तो मेरा सुझाव किसान भाइयों के लिए ये है, हमारे किसान दोस्तों के लिए ये है कि वो आने वाली उपस्थिति से घबराएं नहीं, अपने आप को उपस-, समय आने से पहले तैयार रखें।
हम्म, हम्म।
और सरकार ने ऐसी एजेंसीज नियुक्त कर रखी हैं जहां से उनको खाद, फर्टिलाइज़र्स और बीज मिलता है, जैसे कि नेश-, नेशनल सीड्स कॉरपोरेशन है और हमारे पूसा सेल काउंटर है जहां से बीज की उपलब्धि होती है।
बिल्कुल। हम्म, हम्म। सीड्स आपको मिल सकते हैं। जी। हम्म, हम्म। बिल्कुल। जी।
अगर कोई वैरायटी उनको वहां नहीं समझ में आती है या उपलब्ध नहीं है तो दिल्ली में आज़ादपुर मार्केट है जैसे, वहाँ पर कुछ एजेंसीज़ हैं जहाँ से अच्छे खासे सर्टिफाइड सीड्स मिलते हैं, जिनको कि वो इस्तेमाल कर सकते हैं और दे आर ऑथोराइज्ड एजेंसीज.
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हाँ, हाँ। हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल।
तो वहाँ से वो बीजों की उपलब्धि हो और अपनी बुआई शुरू करें।
जी। हम्म, हम्म।
और मेन सुझाव यहाँ पर ये है कि जो सॉइल है उसका पहले टेस्ट हो जाना चाहिए, क्योंकि हर चीज़ की एक सीमा होती है।
जी। बिल्कुल।
हमारी ये सोच गलत है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा खाद डालते चले जाएं और उससे हम ज़्यादा से ज़्यादा उपज लेते चले जाएं। सॉइल की भी एक सीमा है और उसके पार अगर हम जाएंगे तो उसके जो रिज़ल्ट्स होंगे वो विपरीत होते हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। बिल्कुल।
और इस तरीके से अगर हमारे किसान भाई सोच के चलेंगे तो उनको कामयाबी ज़रूर मिलेगी।
बिल्कुल। बिल्कुल, यानी कि जिस प्रकार से आप फसलों का चयन करना चाहते हैं आप ज़रूर कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर थोड़ा-सा सावधानी बरतने की ज़रूरत होती है। आप जो भी बीज लेने जाते हैं बाज़ार में वो कहीं ना कहीं सर्टिफाइड होने चाहिए, जांच के द्वारा आपको लेने चाहिए, ताकि आप जब खेत में बीज को डालते हैं तो वहाँ से जो परेशानी है वो हम अगर पहले से ही थोड़ा-सा सावधानी बरत करके लेंगे तो हमारी जो परेशानी है वो कहीं ना कहीं ख़त्म होती हुई दिखाई दे सकती है। साथ ही यहाँ पर डॉक्टर साहब हम बात कर रहे हैं ड्रिप इरिगेशन की, और ऐसे बहुत सारे इरिगेशंस हैं, लाइक ड्रिप इरिगेशन हो गया आपका, ट्रिकल इरिगेशन हो गया आपका, माइक्रो इरिगेशन हो गया आपका। अब मौसम अनुकूल है, पर मान लीजिए ये तो एक कहते हैं ना कि प्रकृति का साधन है, मान लीजिए मौसम समय पर नहीं रहा, अनुकूल नहीं रहा, तो यहाँ पर इतने सारे हमारे पास जो सूची है इनका यूटिलाइजेशन किसान किस प्रकार से कर सकता है?
संध्या जी, ये माइक्रो इरिगेशन के अंतर्गत आती हैं, जैसे ड्रिप इरिगेशन हो गई या स्प्रिंकलर इरिगेशन हो गई।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी।
ड्रिप इरिगेशन को हम अपने लोकल भाषा में बूंद बूंद सिंचाई भी कहते हैं और स्प्रिंकलर इरिगेशन को हम <clears throat> फुहारा सिंचाई कह सकते हैं।
बिल्कुल। हम्म हम्म, बिल्कुल बिल्कुल।
तो इसमें मेन पर्पज़ ये होता है कि हम पानी की बचत कर सकते हैं और जो औसतन बचत हम समझते हैं इसमें 30 से 40 परसेंट, तीस से 45 परसेंट तक बचत हम कर लेते हैं, यानी कि एक तिहाई पानी की बचत हो जाती है और फसल की पैदावार भी अच्छी होती है।
हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म।
और जो खाद हम डालते हैं, फर्टिलाइज़र यानी कि केमिकल फर्टिलाइज़र, और उसका भी यूटिलाइजेशन प्रॉपर हो जाता है, उसके वेस्टेज होने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी। कम हो जाते हैं। बिल्कुल।
तो इसमें हमको मेन नज़र ये रखनी चाहिए कि जो ड्रिप इरिगेशन में या स्प्रिंकलर इरिगेशन में जो इक्विपमेंट्स यूज़ हो रहे हैं वो अच्छी क्वालिटी के होने चाहिए।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। बिल्कुल।
जैसे कि हम पहले ड्रिप इरिगेशन की बात करें तो इसमें पाइप्स होते हैं, पीवीसी पाइप्स होते हैं या अ, दूसरे रबर पाइप्स होते हैं, उनकी क्वालिटी ऐसी होनी चाहिए कि वो ज़्यादा समय तक चल सकें और उनके रख रखाव का भी ख्याल किसान भाइयों को रखना चाहिए।
हम्म हम्म। बिल्कुल। जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म। बिल्कुल। रखना चाहिए।
भाई जैसे उनका यूज़ ख़त्म हो गया तो हम उनको अच्छी तरीके से उनको निकाल के वहाँ से रैप करके और कहीं सुरक्षित जगह पे रख दें तो वो ज़्यादा साल तक हमारा साथ देते हैं।
हम्म हम्म। रैप करके, बिल्कुल। हम्म हम्म। बिल्कुल। चलेगा, बिल्कुल।
अच्छा, उसके साथ साथ ड्रिप इरिगेशन और स्प्रिंग ड्रिप इरिगेशन की अगर मैं बात करूं तो इसमें इलेक्ट्रिक मोटर लगानी पड़ती है और एक प्रेशर डेवलप करना पड़ता है, एक टैंक से पानी हम स्टोर करते हैं, फिर पानी की सप्लाई होती है।
हम्म हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी।
तो अगर किसान भाई इसको इंडिजनाइज करना चाहते हैं तो सोर्स का जो टैंक होता है उसको अगर हम थोड़ी ऊंचाई पे रख लें और उस टैंक को हम भर दें पानी से और वहाँ से अगर हम सबलेट डिवीजन दें पाइप्स का पूरे खेत में, तो ड्रिप इरिगेशन में इस तरीके से हमको कम लागत में काफ़ी कामयाबी मिल सकती है।
हम्म, हम्म। हाँ, हाँ। जी। जी। बिल्कुल।
बाकी जहाँ तक फुहारा सिंचाई की बात हम करते हैं तो वहाँ पर हमको पंप सेट्स लगाने पड़ेंगे और एक पर्याप्त प्रेशर डेवलप करना पड़ेगा जिससे कि वो स्प्रिंकलर इरिगेशन कामयाबी से चले और उसका फ़ायदा हमें ज़्यादा से ज़्यादा हो।
हम्म, हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल, यानी कि अगर कई क्षेत्रों में पानी की कमी भी होती है तो वहाँ पर भी सिंचाई के साधन उपलब्ध किए जा सकते हैं। जिस प्रकार से डॉक्टर L. K. Idnani जी ने आपको बताया है कि पानी को किस प्रकार से स्टोर करके और जो इरिगेशंस की यहाँ पर प्रक्रियाएं बताई गई हैं, जैसे ड्रिप इरिगेशन या फिर हम फुवारा इरिगेशन की बात करें तो किस प्रकार से आप पानी को स्टोर करके अपनी फसल को पानी दे सकते हैं और ऐसा करने से आपकी उपज में भी इजाफा देखने को मिल सकता है। तो इससे जुड़ी हम और बहुत सारी बातें आपसे करेंगे, लेकिन अभी रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए।
बारिश में संध्या जी, हमें बारिश के मौसम में धान है, ज्वार है, बाजरा है और मिलेट्स हैं हमारी, जैसे फिंगर मिलेट हो गई, फॉक्सटेल मिलेट है, कोडो है और बार्नयार्ड मिलेट है और उसके बाद हम दलहन फसलों पे आएँ तो अरहर है, ग्रीन ग्राम जिसको हम मूंग बोलते हैं, उड़द हो गया और काउपी है।
हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी। जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी। बिल्कुल, मूंग बोलते हैं। जी। ब्रेक के बाद एक बार आप सभी का फिर से स्वागत है। तो चलिए आगे बढ़ते हुए आपको बताते हैं कि मौसम एजेंसियों के मुताबिक पिछले तीन साल सूखे के बाद इस बार महाराष्ट्र में भी जोरदार बारिश का अनुमान है। अच्छी बारिश की उम्मीद में महाराष्ट्र के किसानों ने तैयारी भी शुरू कर दी है। महाराष्ट्र में कपास की खेती पर किसानों का जोर है। महाराष्ट्र सरकार का दावा है कि कपास की खेती इस बार बढ़ेगी और साथ ही अरहर और उड़द पर भी महाराष्ट्र के किसानों का जोर रहेगा। मैं सबसे पहले आपसे इदनानी जी जानना चाहूँगी कि यहाँ पर जिस प्रकार से मौसम की अच्छी खबरें आ रही हैं, हम देख रहे हैं कि अलग-अलग जो राज्य सरकारें हैं वो भी एक अच्छी गुड news दे रही हैं कि जो वहाँ के किसान हैं, अलग-अलग राज्यों के जो किसान हैं, जैसा मैंने अभी आपको एक एग्जाम्पल दिया है कि महाराष्ट्र के किसान कपास की खेती की तरफ ज़्यादा रुचि कर रहे हैं। आपके हिसाब से क्या लगता है आपको, अच्छी बारिश होगी, इसके चलते कौन-कौन सी फसलों का चयन करना चाहिए किसानों को?
बारिश में संध्या जी, हमें बारिश के मौसम में धान है, ज्वार है, बाजरा है और मिलेट्स हैं हमारी, जैसे फिंगर मिलेट हो गई, फॉक्सटेल मिलेट है, कोडो है और बार्नयार्ड मिलेट है और उसके बाद हम दलहन फसलों पे आएँ तो अरहर है, ग्रीन ग्राम जिसको हम मूंग बोलते हैं, उड़द हो गया और काउपी है।
हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी। जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी। बिल्कुल, मूंग बोलते हैं। जी। हम्म, हम्म।
फिर हम तेल वाली फसलों पे आते हैं तो मूंगफली हम ले सकते हैं, अरंडी है, कैस्टर, और उसके बाद फाइब्रस क्रॉप्स में जूट है और फोरेज क्रॉप्स में हम ले सकते हैं क्लस्टर बीन्स, गुआर जिसको हम कहते हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल। हम्म, हम्म। जी। बिल्कुल, बिल्कुल।
तो ये सारी फसलें हैं जो हम बारिश के सीज़न में ले सकते हैं।
जिनका जिनका किसान चुनाव कर सकते हैं। बिल्कुल, ये तो बारिश के सीज़न के हिसाब से फसलों का चुनाव हो गया। अब बात अगर हम करें असिंचित क्षेत्रों की, तो असिंचित क्षेत्रों में कौन सी फसलों का चुनाव करना चाहिए?
संध्या जी, इसमें किसान भाइयों को सोरगम ले सकते हैं, बाजरा है और दलहन फसलों की वाटर रिक्वायरमेंट काफ़ी कम होती है।
हम्म, हम्म। जी। बिल्कुल।
ग्रीन ग्राम हो गया, ब्लैक ग्राम हो गया, कॉपी ले सकते हैं, अरहर की दाल ले सकते हैं और ये फसलें हैं जिनका काफ़ी फ़ायदा हो सकता है किसान भाइयों को अनइरिगेटेड एरियाज़ में।
जी। जी। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। अब यहाँ पर जिस प्रकार से आपने कहा है कि असिंचित क्षेत्रों में इन फसलों का चुनाव कर सकता है किसान, लेकिन जब बात आती है सिंचाई की, तो सिंचाई की भी किसी तरह की कोई सावधानियां यहाँ पर बरतनी चाहिए या फिर किसानों को किस प्रकार से इन फसलों की जो सिंचाई है वो करनी चाहिए?
देखिए, अगर पानी की कमी है और किसान भाइयों के पास, जैसा कि मैंने पहले बोला है कि माइक्रो इरिगेशन की फैसिलिटी है, तो कोशिश करके किसान भाई माइक्रो इरिगेशन शाम के समय पे लगाएं।
हम्म, हम्म। जी। हाँ, हाँ। हम्म, हम्म।
इसमें वाटर यूटिलाइजेशन बहुत बेहतरीन हो जाता है।
हम्म। बिल्कुल, ये तो बहुत अच्छी बात है कि किसानों को इस त-, प्रकार से अगर थोड़ी बहुत चीज़ों पर अगर ध्यान दे देंगे तो उनकी जो, अ, फसलों की उत्पादकता है वो बहुत जाहिर सी बात है कि बढ़ती हुई दिखाई दे सकती है। अब बात आती है यहाँ पर खरीफ सीज़न में सब्जियों की पैदावार काफ़ी बेहतर हो जाती है। अगर हम सब्जियों की पैदावार की बात करें तो खरीफ सीज़न में किन-किन सब्जियों का चुनाव कर सकता है किसान?
संध्या जी, सब्जियों के बगैर तो कहानी चलने वाली नहीं है।
चलने वाली नहीं है, बिल्कुल।
तो बारिश के सीज़न में खरीफ में काफ़ी सब्जियां हैं। एक तो कुकरबिटेसी फैमिली की सारी सब्जियां हमारे किसान भाई लगा सकते हैं, जैसा अ, अ, तोरी हो गया, घिया हो गया, टिंडा हो गया, अ, करेले हो गए, ये सब इस पर्टिकुलर फैमिली में आती हैं।
हम्म, हम्म। बिल्कुल। जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
और हरी मिर्च, टमाटर, ब्रिंजल, भिंडी, कॉपी हो गया और ग्वार हो गई, ये सब फसलें हैं जो इसमें लगाई जा सकती हैं।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। बिल्कुल। लगाई जा सकती हैं। बिल्कुल, यानी कि जिस प्रकार से इस साल अ, मौसम विभाग ने रिपोर्ट जारी कर ये कहा है कि मौसम काफ़ी बेहतर रहेगा, उसके चलते यहाँ पर आप अ, अन्य फसलों के साथ-साथ सब्जियों की खेती पर भी जोर दे सकते हैं। सब्जियों की खेती भी करके आप पैदावार बढ़ा सकते हैं और मुनाफा भी कमा सकते हैं। डॉक्टर इदनानी जी, अधिक बरसात की अवस्था में हमने आमतौर पर देखा है कि फंगस जैसे रोग की समस्याओं का सामना किसानों को करना पड़ता है। ऐसी स्थिति में किसानों को क्या करना चाहिए ताकि ऐसे रोग और ऐसे जो फंगस हैं उनसे बचा जा सके?
संध्या जी, हमारे किसान भाइयों को ऐसी अवस्था में फंजीसाइड्स का इस्तेमाल करना चाहिए।
हम्म, हम्म।
जैसे कि हम स्प्रे कर सकते हैं जिनेब का या मैनकोजेब का ज़ीरो पॉइंट टू परसेंट सोल्यूशन के कंसंट्रेशन से, या फिर हमारे पास कैप्सैन है या स्ट्रेप्टोमाइसिन है और थिरम है, वीटावैक्स है और एग्रीमाइसिन है, इनका सीड ट्रीटमेंट किया जा सकता है और इसमें फंजीसाइड का मात्रा होगा ढाई ग्राम से पाँच ग्राम तक एक किलो बीज के साथ।
हम्म, हम्म। जी। स, बिल्कुल। हम्म, हम्म। जी। जी।
ये सारे फंजीसाइड्स हैं और भी कुछ फंजीसाइड्स हैं जिन जिनको किसान भाई यूज़ करेंगे तो उनको बहुत उससे फ़ायदा होगा।
बिल्कुल। अब जिस प्रकार से डॉक्टर इदनानी जी हमने देखा है कि हमारे देश में पानी जैसी समस्याएं लगातार बढ़ती जा रही हैं और उसके चलते इस बार मौसम भी काफ़ी बेहतर रहने का अनुमान व्यक्त किया जा रहा है। अगर मौसम अनुकूल रहता है और अच्छी बारिश होती है तो बरसात के पानी को किस प्रकार से उपयोग में लाया जाए?
संध्या जी, बरसात के पानी को उपयोग में लाने का सबसे बेहतरीन तरीका है कि हम उस पानी को इकट्ठा करें, जिसको कि वाटर हार्वेस्टिंग कहते हैं।
जी। हम्म, हम्म।
हम चेक डैम्स बना सकते हैं, पॉन्ड्स बना सकते हैं, उसमें पॉलीथीन की लाइनिंग दे सकते हैं ताकि इनफिल्ट्रेशन या परकोलेशन कम रहेगा, पानी की मात्रा उसमें बरकरार रहेगी, वेस्टेज नहीं होगी।
जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी। जी।
और हम स्प्रिंकलर इरिगेशंस का इस्तेमाल कर सकते हैं, ड्रिप इरिगेशंस का इस्तेमाल कर सकते हैं और हम क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन कर सकते हैं, अलग-अलग फसलें ले सकते हैं और जुताई इस तरीके से खेत की की जाए कि मॉइस्चर खेत में रिटेन रहे, ताकि जुताई करने से क्या फ़ायदा होता है कि जो कैपिलरीज हैं उनको हम ब्रेक कर देते हैं और उससे इवेपोरेशन लॉसेस बहुत कम हो जाते हैं।
हम्म, हम्म। जी। जी। हम्म, हम्म। बिल्कुल। हम्म, हम्म। ओके। जी।
और मेरी ये समझ है कि किसान भाई इन सब चीज़ों को अच्छी तरह से बखूबी जानते हैं।
जी।
ज़रूरत यहाँ पर ये है कि कौन सी चीज़ किस जगह पे सही समय पे इस्तेमाल होनी चाहिए, इस चीज़ की जागृति अगर हमारे किसान भाई रखें तो कोई भी परेशानी नहीं है।
बिल्कुल। नहीं होगी। बिल्कुल, यानी कि किसान भाइयों ये बहुत ही बेहतर मौका है क्योंकि मौसम भी अनुकूल है, बरसात भी अच्छी होगी, तो इस दौरान आप पानी को स्टोर करके अपनी खेती के लिए बचा सकते हैं, क्योंकि जिस प्रकार से लगातार पानी की बढ़ती समस्याएं हम सभी के सामने आ रही हैं उसको कहीं ना कहीं यहाँ पर हम थोड़ा सा खत्म कर सकते हैं। और जिस प्रकार से डॉक्टर साहब ने बताया है कि किस प्रकार से आप पानी को स्टोरेज करके और किस प्रकार से आप अपनी सिंचाई के लिए उसको इस्तेमाल कर सकते हैं, इन बातों पर भी आप सभी किसान भाई थोड़ा सा गौर फरमाइएगा। डॉक्टर इदनानी जी, चलते चलते आप किसानों को कोई संदेश देना चाहते हैं?
किसान भाइयों से ये हमारा अनुरोध है कि जो भी वो Agriculture इनपुट्स खरीदते हैं उनको वो ऑथोराइज एजेंसी से ख़रीदें, वहाँ के लोकल मर्चेंट से नहीं ख़रीदें, क्योंकि वो उनकी दुकानों पे जाते हैं, वो उनको बोलते हैं जो भी चीज़ अच्छी है चलिए ये अच्छी है ये ले लीजिए, उनके नतीजे अच्छे नहीं निकलते हैं।
हम्म। जी। बिल्कुल। ये ले लीजिए, नहीं निकलते। बिल्कुल। डॉक्टर इदनानी जी, आप हमारे स्टूडियो में आए और ये तमाम जानकारियां हमारे किसान भाइयों तक पहुंचाई, उसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत धन्यवाद।
तो दोस्तों, आज के इस कार्यक्रम में बस इतना ही। आपसे फिर मिलेंगे कुछ और नई जानकारियों के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।
इस कार्यक्रम से जुड़ी जानकारी या सुझाव के लिए आप हमें संपर्क कर सकते हैं। हमारा पता है 302 A Poseidon Tower off Yari Road, Versova, Andheri West, Mumbai 400061। हमारा ईमेल आईडी है info@greentvindia.com। हमारा फ़ोन नंबर है 0120 498 0000। आप हमें व्हाट्सएप के द्वारा भी संपर्क कर सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप नंबर है nine seven six nine five seven seven zero four nine.